जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज गुप्त नवरात्र का प्रथम नवरात्र है। सारी जानकारी इस अंक में हम आपको देने वाले हैं। बस आपसे एक ही आज हम प्रार्थना करते हैं, हमारी आवाज़ थोड़ा बैठी हुई है, समझने का आप लोग कृपया प्रयास करें। हालांकि आज प्रथम नवरात्र है, मेरा मन नहीं माना कि कम से कम जो इंद्राक्षी धाम से जुड़े लोग हैं, जगत जननी मंगलकरणी से जुड़े हुए लोग हैं, उन तक मेरा संदेश आज का पहुँचे ही पहुँचे, इसलिए वीडियो बनाना मेरा बड़ा मन था। खैर आइए पहले आज का हम पंचांग देखें, फिर आगे की चर्चा हम करेंगे। 10 फरवरी सन 2024, दिन शनिवार, संवत 2080, <clears throat> माघ मास, शुक्ल पक्ष, तिथि आज प्रतिपदा है, नक्षत्र धनिष्ठा, राहु काल 9 से 10:30, दिशा शूल पूर्व दिशा। हमारे चार नवरात्र होते हैं, जिसमें मुख्य एक नवरात्र चैत्रीय नवरात्र है, जिसे बासंतिक नवरात्र कहते हैं, जो आगामी समय में आने वाला है। एक नवरात्र हमारा होता है किसका? आश्विन माह का, वो हमारा शारदीय नवरात्र कहलाता है। और दो नवरात्र गुप्त नवरात्र होते हैं, एक आषाढ़ माह का और एक माघ के महीने का। माघ के महीने में <clears throat> वैसे भी दान पुण्य करना, माघी पूर्णिमा का बड़ा ही महत्व होता है, तो वो मैं आपको पहले से ही बता दूंगा, वो भी आप देख लेना। और माघी पूर्णिमा से ही 10 मिनट की साधना सभी साधकों की प्रारंभ हो रही है। तो खैर आज की बात करते हैं। जगत जननी सबसे प्रसन्न रहे और उस भगवती की चरण में, उस भगवती की शरण में हम अपना पूरा जीवन, अपनी एक एक सांस हम भगवती को न्यौछावर कर दें। मेरे साधकों, पहले से नहीं मैं आपको ये अंक दे पाया, उसके लिए खेद है, लेकिन बहुत लोग हैं गुप्त नवरात्रों में भी व्रत रखते हैं। तो आज से प्रतिपदा है और नवमी तक ये व्रत रहेगा, जो रखना चाहे तो।
नहीं तो आप अपने मुख्य दो ही नवरात्र रखिएगा, चैत्र के और असोज के, ठीक है, शारदीय और बासंतिक। दूसरी बात, लेकिन इन नौ दिनों में जितना आपसे हो सके आप भगवती का गुणगान करें। जगत जननी है, ब्रह्मा विष्णु महेश किस प्रकार से आपने देखा है, स्तुतियां की गई हैं भगवती के प्रति। जहां जहां भारत में, भारत से बाहर जहां जहां जगत जननी के शक्तिपीठ हैं, उन शक्तिपीठों में इन नवरात्रों में भी बड़ी धूमधाम से पूजाएं की जाती हैं। इसलिए साधकों, आपका जो घर है, आपके घर में जो छोटा सा मंदिर है, वो भी भगवती का एक बहुत बड़ा मंदिर है। दिल बड़ा, मन बड़ा, भाव बड़े, तो समझना भगवान वहीं खड़े उपस्थित हो जाते हैं साधक की भावना को देखते हुए उसके भगवान। तो बेटे, आज जैसे प्रथम नवरात्र है, तो आज के दिन जो संस्थान से जुड़े हैं अच्छे से इंद्राक्षी, इंद्राक्षी दुर्गा जी का ही नाम इंद्राक्षी है। आप भगवती के हजार नाम पढ़ें, आप गायत्री माता के हजार नाम पढ़ें, <clears throat> उन्हीं नामों में ये नाम आपको मिल जाएगा इंद्राक्षी, गायत्री के नामों में भी। तो भगवती का एक नाम इंद्राक्षी भी है, भगवती का एक नाम, अनेकों नाम है भगवती के, और नौ नामों से तो भगवती जानी ही जाती हैं। भगवती का एक नाम शैलपुत्री भी है, ब्रह्मचारिणी भी है, चंद्रघंटा भी है। दसम महाविद्याओं में भगवती मातंगी स्वरूपा हैं, कमला स्वरूपा हैं। आपने दसम महाविद्याओं में भी बहुत लोगों ने साधनाएं की होंगी। दसम महाविद्याओं में भगवती धूमावती हैं, दसम महाविद्याओं में भगवती बगला हैं, तारा हैं, षोडशी हैं, भुवनेश्वरी हैं, छिन्नमस्तिका हैं। यही भगवती आप ज्वाला जी जाएं, ज्वाला जी के रूप में समाई हुई हैं। यही भगवती कामाख्या पीठ में वास करती हैं। यही भगवती चामुंडा के रूप में वास करती हैं। ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। ऐं में सरस्वती बसती हैं, ह्रीं में महालक्ष्मी बसती हैं, क्लीं में महाकाली का वास रहता है। चंड मुंड का विनाश करने वाली त्रिपदा महाशक्ति आप सभी साधकों का कल्याण करें।
जितना आपसे हो सके। पूरी दुर्गा सप्तशती का निचोड़ है नवारण मंत्र। नवारण कहते हैं इसको, लेकिन ये निवारण भी करता है। किसका? आपकी समस्याओं का, आपकी परेशानियों का, आपके कष्टों का, है, हर समस्याओं का समन करता है भगवती का ये दिव्य अमोघ नवारण मंत्र। तो आज आपसे ज्यादा ना हो सके भगवती का ध्यान करके संध्या के ही समय सही धूप दीप ऐसे भगवती को अर्पण करके, और यदि घर में कई बार <clears throat> कोई फल नहीं होता, आ, कोई घर में कुछ चीज़ें नहीं होती, तो दूध तो अवेलेबल होता ही होता है ना, थोड़ा सा दूध गर्म करें, आ, थोड़ा उसमें मिष्ठान मिलावें, भगवती को भोग लगावें, बाद में किसी कन्या को घर में या स्वयं उसे ग्रहण कर सकते हैं। नवारण मंत्र की पांच माला आज जरूर करने का प्रयास करें। इन नौ दिनों में भगवती का वास घर घर में गूंजता है। चलते फिरते उठते बैठते ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्चे या दुर्गा नाम जप, दुर्गा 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 आप जपते रहें, आनंद आएगा आपको। देखो भगवती की साधना है ये, किसी भी साधना को साधना इतना आसान नहीं होता। और बेटा जितना तुम जगत जननी के चरणों में रहोगे ना, उसका नाम लोगे ना, आपकी पुकार वो सुनेंगी। माँ माँ है, पिता से पहले बच्चा अपनी अर्जी, अपने मन की बात अपनी माँ से कहता है। पैसा चाहिए तो माँ से कहेगा, कहीं जाना है तो माँ से कहेगा। क्यों? उसे विश्वास है कि माँ सुन लेंगी, उसे विश्वास है कि मेरा काम माँ की कृपा से हो जाएगा। फिर पिता तक पहुंचती है बात। इसीलिए बेटा ये माँ है, अपने मन की पुकार, अपने हृदय की पुकार अपनी माता से कहिएगा, उनका दुलार आपको जरूर मिलेगा। आप ना भी कहें, बालक के हृदय में धड़कते हुए भाव, बालक के मन में कोल कल्पनाएं, बालक के मन के विचार, बालक के मन की पीड़ा, बालक कौन? हम सब। बालक के मन की पीड़ा बिना कही वो जग जगजननी जान लेती हैं। जैसे एक माँ अपने बच्चे के कष्ट को पहचान लेती है। छोटा सा बच्चा पैदा होता है, न कहना जानता, ना न कुछ बताना जानता, न भूख का ज्ञान, न प्यास का ज्ञान, लेकिन माँ समय समय पर उसकी भूख का, उसकी प्यास का, उसकी उसकी लैट्रिन बाथरूम का, हर चीज का माँ ध्यान रखती है। तो बेटा माँ है, आप सही मायने में भगवती से जुड़ें, सही मायने में जगत जननी का गुणगान करें। आप ड्रामेबाजी में ना फंसें। आज का समय ड्रामेबाजी का है, आज का समय दिखावे का है, आज का समय बनावट का है। आप बनावटी आवरण को ओढ़ करके साधनाएं नहीं कर सकते, समझे? हर जैसे साधना करें, ना समझे मैं फूल नहीं ला पाया, ना समझे मैं छत्र नहीं चढ़ा पाया, ना समझे मैं उस धाम पर नहीं जा पाया। कोई बात नहीं बेटे, हर शक्ति तुम्हारे घर में मौजूद है, हर कीमती शक्ति तुम्हारे घर में मौजूद है। जिस पूजा घर में तुम पूजा करते हो ना, चाहे तुमने एक भगवान रखे हैं, चाहे तुमने दो स्वरूप रखे हैं, उन्हीं स्वरूपों में समस्त ब्रह्मांड के देवी देवता बसते हैं। मालूम नहीं है आपको, भगवान कन कन में है, भगवान रज रज में, तुम में राम, हम में राम, सब में राम ही राम समाया। इसलिए बेटा कभी मन को मत दुखाना। सुपारी नहीं है कोई बात नहीं, पान का पत्ता नहीं है कोई बात नहीं, भोग नहीं है कोई बात नहीं, भाव तो है। भाव छप्पन भोगों पर भारी पड़ जाता है। ये तो सब दिखावे की बातें होती हैं कि हम भगवान को छप्पन भोग लगा रहे हैं, अड़सठ भोग लगा रहे हैं। अरे बेटा, भाव का भोग छप्पन भोगों पे पानी फेर देता है, ध्यान रखना आप हैं। भाव सबसे बड़ा है। इसलिए बेटे, भाव थे सुदामा के, अपनी कांख में तंदुल छिपा करके लाए, तीन मुट्ठी जगन्नाथ ने उनको ग्रहण किया, समझे? भाव थे बिलनी के कि वो बेर भगवान राम आतुर थे उन्हें चखने के लिए। तो आपके भाव होने चाहिए। तो आज का दिन बड़ा सुंदर दिन है। पल पल भगवती की कृपा हर घर में बिखरती है। तो आज अच्छे से कुछ भी ना तुमसे हो सके, चलते फिरते निवारण मंत्र जपना, चाहे सिद्ध कुंजी का पढ़ लेना, कुछ भी पढ़ लेना दुर्गा सप्तशती से। दुर्गा सप्तशती आपके घर में है, कुछ भी पढ़ने का प्रयास करना। और ज़्यादा ना हो सके तो बेटे चलते फिरते अजप अजप दुर्गा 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 इतना ही जपते रहेंगे तो आपकी साधना सफल होगी, आपकी साधना सार्थक होगी। और कल भगवती के द्वितीय स्वरूप को भोग लगाना, प्रथम तृतीय का लगाना, चतुर्थ का लगाना, ऐसे ऐसे जगजननी की नौ दिन जितनी आपसे बन सके सेवा करना। जो लोग बहुत नियमों में संयमों में नहीं बंधना चाहते तो कोई ऐसी डर की बात नहीं है। बेटा हम बच्चे हैं भगवान के, तो हमारी गलतियां भगवान माफ़ कर देते हैं, लेकिन जानबूझ करके अगर हम गलती करते हैं तो वो गलत बात है। इसलिए हमसे बहुत लोग हैं बिना प्याज के खाना नहीं खा सकते, साहब भूमि शयन नहीं कर सकते। कोई बात नहीं बेटा, जितना आपसे आराम से पाठ हो सके उतना आप करें, जितने भाव जगा करके आप कर सकते हैं, जितने इंतजाम के साथ आप भक्ति कर सकते हैं, उतनी आप करने का प्रयास करना। अब एक और उपदेश, एक उपदेश क्या, एक संदेश, उपदेश गलत, संदेश, संदेश क्या, ये 24 तारीख से आपको जोड़ रहे हैं भगवती की एक साधना से। बेटा ये आपका मेरा कोई पूर्व जन्म का नाता है, आप ध्यान से सुने, आपको मैं नहीं जानता, आप मुझे जरूर जानते हैं, लेकिन अंतर्भाव से मैं आपको भी जानता हूँ। कोई बीकानेर से है, कोई राजस्थान के दुर्गम क्षेत्रों से है, कोई हिमालय की घाटियों से है, कोई विदेशों से है, कोई उड़ीसा से है, कोई पंजाब से, कोई बिहार से, न जाने कहाँ कहाँ से आप मोती बिखरे हुए हैं, जिन्हें हम एक माला में, एक धागे में, <clears throat> भगवती की साधना के धागे में आप लोगों को पिरोने का प्रयास करते हैं। तो ये कोई पूर्व जन्म का आपका हमारा रिश्ता है, पूर्व जन्म का आपका हमारा नाता है कि इस नाते के तहत हम कुछ भी कहते हैं, आप दौड़े चले आते हैं। और आपके ऊपर जगत जननी मंगल करने की कृपा है जो आपसे ये साधना करा रही है। नहीं तो व्यक्ति के घर में व्यक्ति को सारी बातों के लिए समय है, घूमने फिरने के लिए समय है, मौज मस्ती के लिए समय है, इधर उधर जाने के लिए समय है, लेकिन व्यक्ति व्यक्ति के पास पूजा करने के लिए समय नहीं है। तो आपके हम 10 मिनट चुरा लेंगे, आपके 24 घंटे भगवान ने दिए हैं, उसमें से 10 मिनट हम ले लेंगे आपके, जबरदस्ती ले लेंगे आपसे, जबरदस्ती आपका आपका नाम लिखवा देंगे हम इस साधना के लिए। तो ये क्यों है? ये भगवती की कोई कृपा है आपके ऊपर, आपके कष्ट दूर होने वाले हैं। <clears throat> जब कोई बड़ा कष्ट आता है तो समझो बड़ा सुख मिलेगा। ध्यान रखना, बड़ा कष्ट आया है तो बड़ा सुख देने के लिए आया है। क्यों? क्योंकि छाँव है तो धूप तो आएगी आएगी, दिन है तो रात तो होगी होगी, है ना, अंधेरा है तो उजाला तो होके रहेगा, कोई माई का लाल उस उजियारे को रोक नहीं सकता। इसलिए आपके जीवन में अगर कोई कष्ट है तो उसे झेल लीजिए, प्यार से, प्यार से झेलिए, सुख सुख से झेलिए, क्योंकि आगे आने वाला समय आपका सुख का है, दुख का नहीं है। ठीक है, तो बस घबराने की बात नहीं है। अब जैसे भी हम आपके साथ खड़े हैं, आप आपका उंगली पकड़िए, छोड़ेंगे नहीं, आप बस यूं ही दिल से जुड़े रहिएगा। आइए समय चला आज की ध्यान साधना का। आज की ध्यान साधना में प्रथम नवरात्र है, जगत जननी का गुणगान करें, ध्यान करें। 2 मिनट के लिए भगवती का शुभ आशीष हम सबको प्राप्त हो।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् करस्मितमुखी बापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां। यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, देवी माँ का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाएं। देखो साधकों, <clears throat> देवी माँ की कृपा इतनी बड़ी है, इतनी बड़ी है कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं आज का ये अंक आपको कह पाऊंगा। <clears throat> आज की मेरी आवाज़ आप तक पहुंच पाएगी। लेकिन देखो पूरा प्रोग्राम भगवती ने करा दिया। तो वही है ना, चाह है तो रास्ते निकल आते हैं। और एक बात और ध्यान रखना, माँ कभी कुमाता नहीं हो सकती। हम पुत्र हैं, हम कुपुत्र हो सकते हैं, हम नालायक हो सकते हैं, लेकिन माँ कभी भी कुमाता नहीं हो सकती। आपकी साधना चाहे दो मिनट की है, चाहे सौ मिनट की है, अगर ढंग से कर रहे हैं साधना फेल नहीं होगी। साधना अपना असर ज़रूर दिखाएगी, आज नहीं तो कल। किसान खेत में आंख बंद करके भी बीज डाल दे <clears throat> तो दो नहीं सौ नहीं तो दो चार तो अंकुर फूटेंगे ही फूटेंगे। इसलिए साधना चाहे थोड़ी करें, लेकिन बेटे बहुत भाव से किया करें। आज बड़ा नौटंकी का युग है, आप देख रहे हैं ना, ना भाव न भक्ति है ना, कुछ भी नहीं है अब। अब मनोरंजन को जगह दी जा रही है, नाचना गाना अजीब अजीब सी, मतलब आप सब जानते हैं। आप अपने घर में बैठ के ही भक्ति कीजिए, आपके घर में ही भगवान उपस्थित होंगे। तो इसलिए आप किसी भी ड्रामेबाजी में ना फंसें। और भगवान इतने सस्ते नहीं है कि भगवान को जाके कोई भी रिझा ले, इतने सस्ते भगवान नहीं है जितना आज की दुनिया समझ रही है। इसलिए बेटा भगवान को पाने के लिए अरस लगते हैं, भगवान को पाने के लिए बरस लगते हैं, भगवान को पाने के लिए कई जन्म लगते हैं। इतना आसान नहीं है कि एक ढोलक बजी और आपने डांस शुरू कर दिया और भगवान आपके घर में आ जाए, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। इसलिए <clears throat> बी ए एम ए की डिग्री मिलते मिलते भी, भी है ना बारह चौदह पंद्रह वर्ष लग जाते हैं, एकदम नहीं डिग्री हाथ में आती। इसलिए बेटे दिखावे में मत पड़ना, अच्छे से अपनी भक्ति भावना करना, निश्चित और निश्चित और निश्चित भगवती के दर्शन होंगे और आपको सुंदर लाभ मिलेगा। चौबीस तारीख से <clears throat> चौबीस फरवरी से पूर्णिमा से, माघ मास की पूर्णिमा से दस मिनट की साधना हम लोग करा रहे हैं। हम कौन करा रहे हैं? भगवती का उपदेश हुआ, भगवती करा रही हैं और आपका सौभाग्य। इसमें स्वयं भी जुड़ना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने का प्रयास करना, समझे? ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने का प्रयास करना। दीप से दीप जलाते चलो, प्रेम की गंगा बहाते चलो। इसलिए जितने अधिक लोगों को हम इस साधना से जोड़ेंगे वो जगत जननी बहुत प्रसन्न होती है, है ना? तो आप ध्यान रखें, <clears throat> स्वयं भी इस साधना से जुड़ करके पुण्य के भागी बने। अपने मित्रों को, दोस्तों को, परिवार के लोगों को, निकटतम निकटवर्तियों को जितना आप इस दस मिनट की साधना से जोड़ें उतना लाभ सबको प्राप्त होगा। और यदि कोई भी, बहुत लोग लिखते हैं इस साधना के लिए पैसा क्या है, नहीं बेटे, कोई शुल्क नहीं है, ये साधना निःशुल्क है, कोई भी जुड़ सकता है। हिंदी में है, दस बारह मिनट की साधना रहेगी, चौबीस तारीख से शुरू होगी, पच्चीस मार्च तक रहेगी और तकरीबन इकतीस दिन की यह साधना है।
तो इकतीस दिन बहुत बढ़िया रहने वाले हैं, बहुत बढ़िया जाने वाले हैं। अच्छे से स्वयं जुड़ना औरों को भी जोड़ने का प्रयास करना। चलिए, और हाँ, बहुत लोग पूछते हैं कैसे जुड़ें, तो कुछ भी नहीं है। <clears throat> सुबह करीब ग्यारह बारह बजे से आप हमारे संस्थान में जो नीचे फ़ोन नंबर चल रहे हैं ना, देखो तीन चार नंबर चल रहे हैं, इन नंबर्स पर संपर्क करें और शाम के चार पाँच बजे तक करिएगा। इन बिटवीन लिखवा दीजिए हमारा ये नाम है, हम यहाँ से बोल रहे हैं और हम इस साधना से जुड़ना चाहते हैं। इसके बाद दो चार पाँच दस दिन में इसकी पीडीएफ फाइल आपके मोबाइल पे आ जाएगी। कोई दिक्कत लगेगी वो भी मैं आपको सारा बताने का प्रयास करूँगा। एक दो दिन में गला भी ठीक हो जाएगा और फिर <clears throat> आगे की चर्चाएं आपके संग यूं ही बादस्तूर चलती रहेंगी। चलिए, आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
तो आपका मैं रेगुलर मैं देखता हूँ साढ़े छः बजे का, यानी हवा निकाल के टाइम। तो आपने एक मंत्र बताया था, ओम वैशमुखी राजमुखी स्वाहा।
हाँ।
जी, मेरा ऑफिस में हमेशा कलकत्ता में जो होता है, कोई भी हो, बैक ऑफिस में कोई झमेला, खिटपिट, बॉस के साथ खिटपिट, इधर पार्टनर्स के साथ खिटपिट हमेशा लगा रहता था। कुछ भी हो जाए बात करो चिढ़ जाता था। ये रेगुलर मैं सुबह पूजा करने के बाद वहीं पे पूजा घर में ही बैठ के मैं इक्कीस बार आपने कहा था, मैं इक्कीस बार डेली जाप करता हूँ। अभी बहुत शांति से हूँ पंडित जी, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।